प्रॉब्लम हमारे पास जी, inclination of line, question of find the slope and inclination of the line joining the points, minus 2, 4, 5, 11, sketch each line in the plane, 소리 एमने line की sketch भी करना है, यनी slow finding error करना है मतलब कि हमने MS enabled करना है, और inclination की मतलब हमने alpha finding a clinical frame नहीं कितना angle बना रही है line उस plane के सा एथ, हम परे plane ड्राओ करते है ये मारे पसtieट, फेर्ड कर लिए, ये मेरे पास six axis है, यह मेरे पास y-axis है यह मेरे पास minus x-axis है और यह मेरे पास minus y-axis है और यह मेरे पास क्या है origin सबसे पहले point draw करें फर्स कर लें, point a है यह point b है तो सबसे पहले point draw करते हैं point है मेरे पास minus 2, 4 तो minus 2 इस तरफ होगा 1, 2 यह minus 2 और plus 4 1, 2, 3, 4 एक तो पॉइंट ही आ गया ठीक है और दूसरा पॉइंट देखें 5 और 11 तो 11 तक तो मेरे पास graph नहीं है लेकिन हम roughly draw कर लेंगे 1, 2, 3, 4, 5 और यहां से 11 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और यहां से देखें यह 8, 9, 10 ठोड़ा से मैंने नीचे बना दिया 10 और 11 तो यह पॉइंट है आपके पास B यह पॉइंट A है और यह पॉइंट B है अगर इन दोनों पॉइंट को मैं जॉइन कर दूँ टीक एक स्ट्रेट लाइन के साथ तो मेरे पास और एक्स्टेंड कर दूँ तो मेरे पास एक लाइन आ जाएगी जैसे अगर आप यहां से देखें अभी भी यह प्रॉपर ड्रॉण नहीं हो पारी चले हम कोशिश करते हैं चले यह कुछ सेंस बना रही है अब इसको इस तरफ भी एक्स्टेंड कर दो यह बिसिकली वह लाइन है है अब सबसे बढ़ी बात और Henri के अब देखें टो Engineering कि Slope करना है और ये कितना एंग्ल बना रही हमने फाइन ओड करना है अलफा कि इतना है टीक है अब सबसे बहले तो हम Slope final करते हैं तो Slope आफ लाइन अलइन यह बी Slope आफ लाइन our x2 minus x1 तो y2 कितना है y2 है हमारे पास यहां पर आप देख सकते हैं यह x1, y1 यह x2, y2 तो 11 minus 4 divided by 5 minus minus 2 5 minus minus 2 तो आपके पास आजएगा 11 minus 4 कितना होता है 7 और 5 minus into minus plus 2 तो 7 by 7 जो कि होता है 1 इसका मतलब इसकी slope क्या है मतलब अगर आप unit change ले के आएगा इसके अंदर तो यह y के अंदर unit change ले के आएगा ठीक है यह एक change ले के आएगा 1 unit अब आपको पता है inclination हम जानते है के tan tangent alpha यह m is equal to होता है tangent alpha यह चलहें tangent alpha is equal to होता है I mean slope होती है tangent alpha के equal चुकि हम देखेंगे कि x में यानि कितना y में change है divided by कितना x में change है तो यह basically अगर यह alpha है तो जाहरे यह perpendicular है और यह base है तो perpendicular है basically tangent alpha होता है तो tangent alpha इसका मतलब m के equal है तो m अगर 1 है तो आपका मतलब है कि tangent alpha यानि आप बताएं कि यहां पर इसको इस तरह है भी देख सकते हैं कि alpha कितना angle होना चाहिए है alpha यहां पर कितना angle होगा कि मारे पास answer 1 आए तो हम जानते हैं कि alpha जो tangent 45 degrees के उपर हमें 1 देता है तो इसका मतलब alpha कितना हो जाएगा 45 degrees तो इसका मतलब इसकी inclination कितनी है 45 degrees, तो मैं आप लिख दूँगा alpha is equal to 45 degrees, तो इससा हमने sketch भी कर लिया, और मने slope भी find out कर लिया, और inclination भी find out कर लिया.